भारतीय पंचांग में अंकित चित्रों के द्वारा हमें कई सारी जानकारियाँ मिलती हैं, जिससे हम ज्योतिष सीख सकते हैं। किसी भी व्यक्ति की जन्म कुंडली बनाना सीख सकते हैं, जन्म कुंडली पढ़ना सीख सकते हैं। तो इस चित्र के माध्यम से हमें कौन सी जानकारी मिलती है, इसके बारे में इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को लाइक करना, अपने मित्रों के साथ शेयर करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। मित्रों, यहाँ पर देखिए, मस्तिष्क के आगे मेष राशि लिखा हुआ है, यानी मेष राशि यानी जन्म कुंडली का पहला भाव लग्न भाव। लग्न भाव से हम व्यक्ति के मस्तिष्क के बारे में जान सकते हैं, उसकी बुद्धि के बारे में जान सकते हैं, उसके मस्तिष्क के आकार के बारे में पता लगा सकते हैं। और फिर वृषभ राशि यानी दूसरा भाव, जन्म कुंडली का दूसरा भाव, दूसरे भाव से हम व्यक्ति के मुख के बारे में, उसकी वाणी के बारे में जान सकते हैं। फिर यहाँ पर देखिए कंधे पर, कंधे के आगे लिखा हुआ है मिथुन राशि यानी जन्म कुंडली के तीसरे भाव से हम व्यक्ति के कंधों के बारे में, उसके बल साहस के बारे में जान सकते हैं। फिर छाती के आगे लिखा हुआ है कर्क राशि, यानी कर्क राशि से, कर्क राशि यानी चौथा भाव, जन्म कुंडली के चौथे भाव से हम व्यक्ति के छाती के बारे में, व्यक्ति की क्षमताओं के बारे में, व्यक्ति फेफड़ों के बारे में, श्वसन क्रिया के बारे में जानना है तो जन्म कुंडली के चौथे भाव से जानते हैं, इसीलिए कर्क राशि यहाँ पर लिखा हुआ है। अब फिर बात करें हृदय के बारे में पता करना है, व्यक्ति के प्रेम भाव के बारे में पता करना है तो हृदय के आगे यहाँ पर सिंह राशि लिखा हुआ है, यानी सिंह राशि यानी पाँच नंबर राशि। तो जन्म कुंडली के पांचवें भाव से हृदय के बारे में, प्रेम भाव के बारे में पता किया जा सकता है। अब आगे देखिए पेट, पेट के बारे में पता करना है तो जन्म कुंडली के छठे भाव से पेट के बारे में जानकारी प्राप्त की जा सकती है। और फिर कमर के बारे में पता करना है तो यह लिखा हुआ है कुंभ राशि, कुंभ राशि यानी ग्यारह नंबर। तो जन्म कुंडली के ग्यारहवें भाव से व्यक्ति के कमर के बारे में, कमर, पीठ दर्द वगैरह उसके बारे में पता करना है तो ग्यारहवें भाव से पता करेंगे। फिर बात करते हैं नाभि के बारे में। अब नाभि के बारे में पता करना है तो जन्म कुंडली के सातवें भाव से पता करेंगे। जातक के गुप्त अंगों के बारे में पता करना है, काम क्रीड़ा के बारे में पता करना है तो जन्म कुंडली के आठवें भाव से जानकारी प्राप्त करेंगे। इसके बाद में उसकी जांघों के बारे में, उसके पैर के बारे में पता करना है तो जन्म कुंडली के नवम भाव से जानेंगे। फिर घुटनों के बारे में पता करना है तो जन्म कुंडली के दसवें भाव से पता करेंगे। और पैरों के बारे में पता करना है तो जन्म कुंडली के बारहवें भाव से जानकारी प्राप्त करेंगे।